सो, नमस्ते दोस्तों मैं बेसिकली एक वीडियो किसी मकसद से लेकर आया हूँ। ज़्यादा लंबा मैं नहीं खींचूँगा। कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। देखिए मेरे पास में मतलब 95 परसेंट वन टू थ्री की डोरें हैं। लेकिन जितनी भी डोरें हैं मैं सबको टेस्ट करके तो नहीं दिखा सकता आपको। लेकिन मैं आपको बताना ही चाह रहा हूँ कि जितनी सारी डोरों मैंने तैयार करी हैं देखी हैं जो तैयार करवाई हैं या मैंने जहाँ दुकानों से ली हैं सबकी स्ट्रेंथ अलग अलग है है ना? तो जैसे मैं कहना ये चाहता हूँ कि अभी जो मुद्दा चल रहा था उसके बारे में मैं बहुत ज़्यादा जानता तो नहीं हूँ लेकिन कुछ चीज़ें मैं बताना चाहूँगा कि एक कारीगर जो होता है वो सेम डोर के अंदर में ऐसा काम भी किया जा सक कर सकता है कि जिससे डोर के अंदर भी काफ़ी मजबूती आ जाए। तो ये पॉसिबल है इसमें कोई गलत बात नहीं है कि ये चीज़ नहीं हो सकती। देखिए जैसे स्पेशली चाँद नियाज़ी की जो डोर आती है मन्नू की डोर आती है या जो चढ़ी हुई डोरें आती हैं जैसे अभी आजकल एक एस के आर करके ब्लॉक बहुत चल रहा है वो भी मैंने मंगवाया था उसका ब्लॉक भी मेरे पास पड़ा हुआ है। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आ, मतलब जब काम उस पर ऐसा किया जाता है तो मजबूती आ सकती है तो कोई बड़ी बात नहीं है। अब रही बात टूर्नामेंट की टूर्नामेंट में देखिए आप लोगों ने ही रूल बनाए। जो भी लोग बोल रहे हैं कि डोर गलत है ऐसा ही उन्हीं लोगों ने रूल बनाया है। और डोरें आज तक मैदानों में चेक भी बहुत होती हुई आई हैं इसमें कोई डाउट नहीं है। तो जो आपने रूल बनाए हैं उसके अकॉर्डिंग वो डोर खड़ी उतरनी चाहिए। चाहे वो वन टू थ्री की हो चाहे कुछ और हो। मतलब डोर खड़ी उतरना बहुत ज़रूरी है उस पर्टिकुलर मैटर के लिए। तो इसमें जो उड़ाने वाला है उसको भी नहीं पता होता कि कितनी स्ट्रेंथ की डोर लग रही है या जानबूझ के कोई बनवाना चाहता है नहीं चाहता वो एक अलग मैटर हो जाता है। लेकिन ये बात श्योर है कि ज़रूरी नहीं है कि डोर सेम वन टू थ्री की सोलह सौ भी उठाए या कई बार चौदह सौ में भी टूट जाए और कई बार सत्रह सौ अठारह सौ तक भी उठा ले। तो कोई भी पॉसिबिलिटी है डिपेंडिंग अपॉन वर्क। जानते हैं आप इलाहाबाद का चौबारा भी बहुत कॉमनली बनता है। तो कहने का मतलब यही है कि अलग अलग काम किए जाते हैं डोरों पे। तो इन सब चीज़ों का एक सॉल्यूशन निकलना चाहिए। पहली बात तो बहुत सिंपल सी बात है। आ, मैंने अपने पहले वाले वीडियोस में भी बोला हुआ है आप लोगों को इसको ज़रूर ध्यान से सुनिएगा कि जितना अच्छा काम वन टू थ्री पे हो सकता है जितना अच्छा मटेरियल वन टू थ्री के अंदर बैठता है मुझे नहीं लगता किसी भी आ, मतलब और डोर में वो बैठ सकता है। तो इसीलिए पहली बात तो यही है कि जो मुझे लगता है कि जो सबसे अच्छी डोर बनती है और जो सबसे ज़्यादा काटती है वो वन टू थ्री की डोरी होती है। चाहे आप उसके आगे चौरासी सौ लिया है अट्ठासी सौ लिया है चाहे कोई भी डोर लिया है चाहे परवाज़ लिया है कोई फ़र्क नहीं पड़ता उस चीज़ से। मतलब ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है क्योंकि मैंने इतनी सारी डोरें ले रखी हैं और मैं रेगुलर टेस्ट भी करता रहता हूँ। मैं इनमें से अब ज़रूर कुछ और रिव्यू भी लेकर आऊँगा जिसमें ये चीज़ प्रूव करने की कोशिश करूँगा कि डोरों की स्ट्रेंथ आजकल मापना बहुत मुश्किल है। तो या तो हमें इस पर्टिकुलर जो कन्फ्यूज़न है पतंगबाजी के अंदर में, इसमें इस पर्टिकुलर <coughs> मैटर को ही हटा देना चाहिए कि कितनी स्ट्रेंथ की डोर है, क्या है, क्या नहीं, क्योंकि आजकल अगर पीछे से भी अगर डोर अच्छी बन के नहीं आ रही है तो कोई कुछ नहीं कर सकता है। दूसरी बात, अगर रूल लगा रखा है आपने ऑलरेडी तो रूल जो सबसे पहले मैदान पे जो फैसला होता है वो चीज़ मानी जाती है, मेरा मानना ही है। उसके बाद में कहीं पर कैसे भी कैसे भी तरह की मीटिंग हो चाहे कुछ भी हो, उसका कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि रूल आप ही लोगों ने बनाया। क्योंकि अगर ये और लोगों के साथ में हो रहा होता, किसी और के साथ में हो रहा होता, तो मुझे लगता नहीं उसके बारे में इतनी चर्चा हुई होती। इसलिए स्पेशली इस चीज़ों को बहुत ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है। तो मेरा सजेशन यही है कि आप सब लोग मिलजुल के रहें, सब लोग एक ही बात रखें और इस चीज़ को एज एन एसोसिएशन आप आगे बढ़ाएँ कि हमें एक ही रूल रखना है कि या तो डोर पहले ही चेक हो जाए उड़ने से पहले, और उड़ने के बाद काटने के बाद कोई डोर चेक नहीं होगी, क्योंकि उससे बिना मतलब ही मतभेद बढ़ेंगे और ये चीज़ें आगे बढ़ती जाएंगी, इसका कोई मतलब नहीं है। शुक्रिया, मैं कुछ और रिव्यू जल्दी ही लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, जितना जल्दी हो सकता है। Thank you so much.